इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किन स्टूडेंट की जो है scholarship एकदम निश्चित ही आ जाएगी और वो जो scholarship है वो कब तक आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, ये मेरा जो है scholarship का स्टेटस है और यहाँ पे क्या दिखा रहा है, Account Verification Status में यहाँ पे दिखा रहा है Verified by bank. तो बैंक के द्वारा जो है ये वेरीफाई हो गया है। फिर यहाँ पे क्या है कि verification by district welfare officer, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर के द्वारा भी जो है वेरीफाई या रिकमेंडेड कर दिया गया है बाय District Scholarship Committee. तो यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी वेरीफाई है, बैंक अकाउंट भी वेरीफाई है और यहाँ पे करंट स्टेटस में क्या दिखा रहा है, वेरीफाइड या recommended by district scholarship committee. तो यहाँ पे जो करंट स्टेटस है ये एकदम क्या है, वेरीफाई है। तो ये जो scholarship है ये निश्चित ही आ जाएगी। अब जो है बात करते हैं कि कब तक आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, ये क्या है, scholarship यूपी scholarship जो वेबसाइट है उस पर जो है ये नोटिफिकेशन है। यहाँ पे सारा चीज़ दिया हुआ है कि क्या चीज़ें जो है, कौन कौन सी चीज़ें जो है किस किस डेट को होनी है। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डेटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मांग सृजित करना। और ये कब होगा, तेईस मार्च 2022 तक। तो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि जिन स्टूडेंट का जो है scholarship वेरीफाई हो गया है तो उन सारे स्टूडेंट का जो scholarship देना है उन सारे को कलेक्ट करके और सारा जो है ऐड करके और यहाँ पे जो एनआईसी की राज्य इकाई है उससे जो है मांग किया जाएगा, मतलब कितना पैसा जो है स्टूडेंट को देना है वो जो है यहाँ पे मांगा जाएगा, ठीक है। <clears throat> जो वेरीफाई हो गया है उसका जोड़ के। फिर यहाँ पे क्या दिया है, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डेटा के आधार पर बैंक या कोषागार के ई पेमेंट के तहत PFMS से छात्र छात्राओं के आधार लिंक बैंक खाते में सीधे धनराशि अंतरित किया जाना। तो यहाँ पे जो भी scholarship वेरीफाई हो गया है और वेरीफाई होने के बाद से उसको जो है ई पेमेंट के ज़रिए, अब जानते ही हैं नेट बैंकिंग के द्वारा ही 25 मार्च 2022 तक जो है जो scholarship है वो जितने भी सारे स्टूडेंट हैं उन सबके खाते में जो है यहाँ पे भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पे 25 मार्च तक जो है जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी scholarship वेरीफाई हो गई है वो जो है यहाँ पे भेज दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन वहाँ पे विकास भवन में जाने पे या समाज कल्याण ऑफिस में जाने जाने पर वहाँ पे बताया जा रहा है कि ये जो डेट है वो इकतीस तीन दो हज़ार बाईस भी हो सकता है, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट की scholarship अगर 25 मार्च मार्च तक जो है नहीं आती है तो वो 31 मार्च 2022 तक जो है इंतज़ार कर सकते हैं, क्योंकि वो लोग जो है बता रहे हैं कि 31 तारीख तक जो है सारे स्टूडेंट की scholarship जो है उनके खाते में भेज दी जाएगी। और लेकिन यहाँ पे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो क्या दिखा रहा है यहाँ पे 25 मार्च तक। तो इसका जो है ध्यान रखें अगर किसी की 25 मार्च तक नहीं आती है तो वो 31 मार्च तक जो है इंतज़ार कर सकते हैं और 31 मार्च तक जो है डेफिनेटली आ जाएगी। अगर नहीं आती है तो फिर समझिए कि जो है आपकी scholarship जो है आपके खाते में नहीं आएगी। ठीक है, thank you.